लोजपा रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग़ पासवान ने कुछ मिनट पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जो आधे घंटे से ज्यादा का था, और इस पूरे प्रेस कॉन्फ्रेंस में कई मसलों पर बातचीत की। अपने पिता को लेकर पद्मश्री पुरस्कार मिलने के बाद क्या सरकार से मांग की है और उन्होंने जो गरीबों को राशन दिया जाता है इसको लेकर nitish kumar को पत्र लिखा है, उस पत्र में क्या लिखा है, इसके अलावा कंगना रनौत के बारे में क्या कहा, अपने आगे की रणनीति के बारे में क्या कहा, अगला चुनाव जो होगा क्या वो अकेले चुनाव लड़ेंगे या गठबंधन के जरिए लड़ेंगे और किसके साथ लड़ेंगे, इस मसले पर अपनी बात रखी, जिन्ना के मसले पर बात रखा और अलग-अलग मुद्दों पर बात की। तो आइए शुरुआत करते हैं। अपने पिता रामविलास पासवान को लेकर कहा कि उन्होंने गरीब शोषित वंचितों के लिए काम किया, पद्मश्री का पुरस्कार दिया गया, इसके लिए वो केंद्र सरकार को धन्यवाद देते हैं, लेकिन उन्हें भारत रत्न का अवार्ड मिलना चाहिए जो भारत का सर्वोच्च पुरस्कार है, क्योंकि वास्तविक में वो इसके हकदार हैं। मैं एक पुत्र होने के नाते नहीं बल्कि एक आम जनता होने के नाते कह रहा हूं, क्योंकि उन्होंने गरीब शोषित वंचितों के लिए काम किया है। और अपने पिता का गुणगान करते हुए कहा कि जब उनके पिता अस्पताल में भर्ती थे उस वक्त भी उनको इस बात की चिंता थी कि कोरोना वक्त में जो गरीब लोग हैं उन तक अन्न कैसे पहुंचे, और चाहे रेल के जरिए हो, हवाई जहाज के जरिए हो, पहाड़ी इलाकों में घोड़ों के जरिए बाकायदा अनाज पहुंचाए गए। कुल इक्यासी करोड़ लोगों को अनाज दिया गया था। और इसके अलावा nitish kumar पर निशाना साधा और कहा कि उस वक्त bihar में पंद्रह लाख लोग जो है वो राशन कार्ड से जुड़े हुए नहीं थे, लेकिन रामविलास पासवान ने बार-बार इसके अलावा केंद्र सरकार nitish kumar से जिक्र किया, जिसके बाद उन पंद्रह लाख लोगों को भी मुफ्त में राशन मिला। और एक बड़ी मांग कर दी, उन्होंने कहा कि कोरोना खत्म जरूर हुआ है, लेकिन इस वक्त भी लोगों के पास आर्थिक संकट है, इसलिए जो फ्री में अनाज दिया जा रहा था उसे छह महीने के लिए एक्सटेंड कर दिया जाए, क्योंकि सरकार की तरफ से छठ पूजा तक के लिए कहा गया था कि सभी लोगों को अनाज मुफ्त मिलेगा। लेकिन चिराग़ पासवान ने अब जो है मांग कर दी और कहा है कि हम पत्र भी लिखेंगे, nitish kumar को लिखेंगे और सोशल मीडिया पर साझा करेंगे कि अगले छह महीने तक इन गरीब लोगों को राशन दिया जाए। इसके अलावा चुनाव को लेकर अपनी बात जो है साफ कर दी और कहा है कि दो हज़ार बीस का विधानसभा चुनाव हो चाहे इस बार जो चुनाव हुआ है, दोनों जगह हमने अकेले दम पे चुनाव लड़ा, लेकिन आगे हम गठबंधन से चुनाव लड़ेंगे चाहे वो किसी के साथ भी हो। हालांकि हम अभी खुलासा नहीं करेंगे, ये उस वक्त हम घोषणा करेंगे जब चुनाव आयोग चुनाव की तारीखों की घोषणा करेगा और उस वक्त हम देखेंगे किसके साथ में गठबंधन करना है और किसके साथ नहीं करना है। तो चिराग़ पासवान साफ तौर पे यह परत नहीं खोल रहे हैं, क्योंकि वो अपने दोनों विकल्पों को खोल कर रखना चाहते हैं, एक तरफ आरजेडी की तरफ, दूसरा बीजेपी की तरफ, और कभी भी वो बीजेपी पर खुलकर हमला नहीं करते हैं। जबकि मणिपुर में कल ही खबर आई थी कि उनके इकलौते विधायक को बीजेपी ने अपने पाले में शामिल कर लिया, और जब इन मसले पर सवाल किया गया कि बीजेपी ने आपके इकलौते विधायक को मणिपुर में अपने पाले में कर लिया, तब उन्होंने कहा कि चुनाव में ऐसा होता रहता है। मणिपुर में तीन ऐसे अन्य पार्टी के नेता हैं जो हमारे पार्टी में आ रहे हैं, आपको जल्द इसकी खबर मिलेगी। लेकिन साफ तौर पे जब लोजपा के इकलौते विधायक को बीजेपी ने अपने पाले में कर लिया, फिर भी चिराग़ पासवान ने बीजेपी को लेकर कुछ भी जो है सख्त लहजे में नहीं कहा। मतलब साफ है, चिराग़ पासवान आने वाले वक्त में गठबंधन के रास्ते को खोलकर रखना चाहते हैं bihar में, और साफ तौर पे इसका फायदा वो लेते हुए दिखेंगे। और साफ तौर पे कहा कि इस बार जो दो जगह उपचुनाव हुए हैं ये बताता है कि विपरीत परिस्थितियों में भी, मतलब हमारे लिए कठिन परिस्थिति है, फिर भी हमारे लिए फायदेमंद रहा कि हम bihar में तीसरे नंबर की पार्टी बन गए। महज 10 दिन हमारी पुरानी पार्टी थी, जब हमारी पार्टी को नया नाम मिला लोजपा रामविलास और एक नया चुनाव चिन्ह मिला हेलीकॉप्टर छाप, उसके बाद भी हमने राष्ट्रीय पार्टी कांग्रेस से अच्छा परफॉर्मेंस किया और आने वाले वक्त में हम गठबंधन के जरिए चुनाव लड़ेंगे। इसके अलावा कंगना रनौत के मसले पर कहा कि उन्होंने बहुत ही शर्मनाक बयान दिया और केंद्र सरकार से कार्रवाई की मांग कर दी, कंगना रनौत पर कार्रवाई करनी चाहिए। उन्होंने एक ऐसा बयान दिया है जो स्वतंत्रता सेनानियों के लिए अपमान है। उन्होंने कहा कि साफ तौर पे कुछ ऐसे लोग हैं जिनका नाम इतिहास में दर्ज है, महात्मा गांधी, सरदार भगत सिंह, उधम सिंह, लेकिन इसके अलावा लाखों ऐसे लोग थे जिन्होंने अपने जान की कुर्बानियां दी, आम लोग थे वो जिनका इतिहास में जिक्र नहीं है। इन तमाम लोगों की बेइज्जती, इन लोगों को अपमानित किया है और केंद्र सरकार को कंगना रनौत पर कार्रवाई करनी चाहिए। जब उनसे पूछा गया कि क्या कुछ लोग ये भी मांग करें कंगना रनौत से पद्मश्री का पुरस्कार वापस ले लेना चाहिए, तो चिराग़ पासवान ने कहा कि मुझे इसके बारे में जो मापदंड होता है ये पता नहीं है, लेकिन इतना तो साफ मैं कह सकता हूं, स्पष्ट तौर पर कह सकता हूं कि उनका ये बयान जो है वो काफी शर्मनाक है। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि हम इन सारे मुद्दों में नहीं फंसना चाहते हैं। जब उनसे सवाल पूछा गया कि जिन्ना का मुद्दा एक बार फिर का जो मुद्दा है वो आगे आ गया, उन्होंने कहा कि चुनाव के वक्त में ऐसा मुद्दा क्यों आता है। जेडीयू को घेरा और कहा कि जेडीयू के एक एमएलसी हैं, उन्होंने जो है जिन्ना को स्वतंत्रता सेनानी बताया है, तो ये तो जेडीयू का फैसला है कि आखिर ऐसे लोगों को देशभक्त कैसे बताया जा सकता है, स्वतंत्रता सेनानी कैसे बताया जा सकता है। ये साफ तौर पे मैं इन तमाम एजेंडों में, चाहे हिंदुत्व का एजेंडा हो या कोई और एजेंडा हो, मैं इसमें फंसना नहीं चाहता, क्योंकि मैं पढ़ा लिखा इंसान हूं और bihar का कोई भी पढ़ा लिखा युवा, देश का कोई भी पढ़ा लिखा युवा इन एजेंडों में नहीं फंसना चाहेगा। वो शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार की बात करना चाहेगा। तो इन तमाम मसलों पे जो आधे घंटे से ज्यादा का प्रेस कॉन्फ्रेंस था, इन पूरे प्रेस कॉन्फ्रेंस का लब्बोलुआब यही था। और साफ तौर पे एक बात और कही शराबबंदी को लेकर, उन्होंने कहा कि हम शराबबंदी के साथ खड़े थे, खड़े हैं, लेकिन ये सिर्फ कागजों पर सफल नहीं होना चाहिए, बल्कि जमीनी स्तर पर इसका जो है वो क्रियान्वयन होना चाहिए। जो कहा जा रहा है कि शराबबंदी सफल है तो वो जमीन पर दिखना चाहिए। लोग शराब इसलिए पी रहे हैं क्योंकि शराब मिल रहा है और इसके लिए सरकार, सरकार दोषी है। इसके अलावा जिन लोगों की मौत जहरीली शराब पीने से हुई है उनके परिजनों को 25 लाख रुपए मुआवजा और उनके परिवार को सरकारी नौकरी देने की मांग की और यह आरोप लगाया कि nitish kumar अपने कुछ अधिकारियों से घिरे रहते हैं और अपने हवा महल में, राजमहल से उनको बाहर निकलकर ग्राउंड में जाना चाहिए। और यह भी आरोप लगाया कि आप एक भी हमें उदाहरण बताइए जब nitish kumar किसी पीड़ित से मिलने गए हों, चाहे वो जहरीली शराब पीने से मौत के बाद की घटना हो या फिर आपराधिक घटना में जब लोग मारे जाते हैं, वो किसी भी परिजन से नहीं मिलते हैं, क्योंकि जब तक कोई मुख्यमंत्री गांव तक नहीं पहुंचेगा, जमीन पर नहीं उतरेगा, तब वो अपने अधिकारियों की बात पर भरोसा करेगा और उसके बाद इस तरह का उलझुल बयान देगा कि लोग जो शराब पीते हैं वो दोषी हैं, वो दोषी नहीं है जिनके गैर जिम्मेदारी की वजह से bihar में शराब बिक रहा है, जहरीली शराब बन रही है, अन्य राज्यों से शराब आ रहा है। तो ये पूरे chirag paswan के प्रेस कॉन्फ्रेंस का लबोलुआब था। आप देखते रहे हैं Janta Junction. बहुत बहुत धन्यवाद।